नमस्कार दोस्तों, मैं एस्ट्रोलॉजर सचिन स्वागत और अभिनंदन करता हूँ अपने सभी प्रिय दर्शकों का। हम बात करने वाले हैं Saptahik Rashifal की। 20 से लेकर 26 के मध्य में आपका यह सप्ताह कैसे बीतेगा हम आपको जानकारी देंगे। यह जानकारी चंद्र राशि और नाम राशि पर आधारित होगी। आइए शुभारंभ करते हैं। आपका जन्मदिन है, शादी की सालगिरह है, तो आपको ढेरों ढेरों शुभकामनाएँ। तो आइए जानते हैं ये दीपावली का, धनतेरस का सप्ताह कैसा बीतेगा, आपका क्या शुभ क्या अशुभ होने वाला है और क्या उपाय हैं जिनसे दीपावली, धनतेरस और मंगलमय हो जाए। आइए शुभारंभ करते हैं। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन के बटन को दबा दीजिए, Facebook और Instagram पर हमें फॉलो करिए। ये सप्ताह बहुत खुशियों भरा सप्ताह है। जानते हैं आपकी राशि क्या कहती है। तो आइए आपकी राशि से अब शुरुआत करेंगे। अब हम बात करेंगे कर्क राशि की। सप्ताह की शुरुआत की अवधि में आपके स्वास्थ्य में गिरावट हो सकती है। आपकी प्रसन्नता, मानसिक स्थिति, वित्तीय स्थिति में गिरावट आने के संकेत मिल रहे हैं, जिसके कारण आप थोड़े से तनावग्रस्त हो सकते हैं। आपके मन पर अतिरिक्त बोझ होगा, चिंता होगी, इसके संकेत मिल रहे हैं। आप, आप साथ ही साथ घरेलू जो मामले हैं वहां पर भी आपसी प्यार थोड़ा सा कम होगा या प्रभावित हो सकता है प्यार। इस समय में अपने आत्मविश्वास और को बनाए रखिए, कार्यकुशलता को बनाए रखिए। माँ और जीवन साथी से संबंध अच्छे रहेंगे। सप्ताह के शेष भाग में परिवार और में, में मन भावन माहौल हो जाएगा। सप्ताह का अंत ठीक रहेगा और सामंजस्य बना रहेगा। शांति की ओर आगे बढ़ेंगे। आय की वृद्धि होगी, बचत भी होगी, परिवार के सदस्यों का समर्थन भी मिलेगा और अतिशीघ्र अच्छी आय कमाने वाले इंसान बन जाएँगे। तो शुरुआत अच्छी है, अंत अच्छा है, बीच में थोड़ा सा डामाडोल है। तो 20 अक्टूबर की बात करें तो आज कड़ी मेहनत करने का दिन है। आपको आपका लक्ष्य प्राप्त करने के लिए कठिन मेहनत करनी पड़ेगी। बहनों भाइयों से आपके संबंध अच्छे रहेंगे। सट्टेबाजी में निवेश करने के लिए समय शुभ नहीं है। कोई जोखिम लेने के लिए समय शुभ नहीं है, वरना विपत्तियों का सामना करना पड़ेगा। पुराने मित्रों से संपर्क बढ़ेगा। विद्यार्थियों को जो अपना लक्ष्य प्राप्त करना है उसके लिए वो कड़ी मेहनत करेंगे और खेल कूद में भी जो बच्चे इंटरेस्ट रखते हैं वो भी अपना खेल कूद से जुड़ी किताबें पढ़ेंगे, अपना ज्ञान और बढ़ाएँगे आगे। 21 अक्टूबर की बात करें तो आज का दिन जोश और हिम्मत से कुछ ऐसे काम कर लेंगे जो बहुत ही मुश्किल होंगे। कुछ ऐसी छोटी-मोटी यात्राएँ होंगी जो काफ़ी लाभ की होंगी। आर्थिक स्थिति बहुत बढ़िया रहेगी। स्वास्थ्य के प्रति सावधान रहिएगा। यदि आप वाहन खरीदने की योजना बना रहे हैं तो कोई एक्सीडेंट वगैरह हो सकता है, इस बात का ध्यान रखिएगा और इसकी वजह से तनाव बढ़ सकता है। तो अपने जीवन साथी को अपने किसी अपने जीवन साथी को किसी प्रकार के विवाद में ना डालें, लड़ाई झगड़ा ना करें, नहीं तो ये विवाद बढ़ता चला जाएगा। 22 अक्टूबर की बात करें तो आज कड़ा संघर्ष करने का दिन है, जिसके कारण आप तनाव और थकानग्रस्त रहेंगे। छोटे भाई बहनों का साथ और सहयोग मिलेगा। आप अपनी हिम्मत से जो भी कोई निर्णय लेंगे उसकी सफलता के लिए खूब मेहनत करनी पड़ेगी। धैर्य बनाए रखें, अपना काम चालू रखें, पैसा कड़ी मेहनत से प्राप्त होगा। जीवन साथी से संबंध मधुर बने रहेंगे, आपके बच्चे अच्छा करने वाले हैं। तेईस अक्टूबर 2022 आज थकान और आलस का दिन है। आपके आत्मविश्वास में बढ़ोतरी होगी। आपके द्वारा लिया गया हर एक निर्णय बहुत अच्छे रिजल्ट आपको दिलाएगा। आपकी कड़ी मेहनत सफल होती नजर आ रही है। आपके घर में धन दौलत आ रही है। जीवन साथी के प्रति रिश्ते बहुत ही बढ़िया रहेंगे। संतान की ओर से शुभ समाचार मिलेगा और विद्यार्थी अपने उद्देश्य की पूर्ति में सफल रहेंगे। अब बात करते हैं चौबीस तारीख की, चौबीस अक्टूबर की। तो आज आपको आपका लक्ष्य प्राप्त करने के लिए बहुत मेहनत करनी पड़ेगी। सफलता जरूर मिलेगी, उसके लिए आपको कठिन मेहनत करनी पड़ेगी। आज आपका कोई नया मित्र बन सकता है। मित्रों की सलाह से, मित्रों के जान पहचान से आपकी कोई समस्या का हल हो सकता है। लेकिन किसी अनजान व्यक्ति से नज़दीकी मत बढ़ाइएगा, किसी अनजान व्यक्ति को अपने घर लेकर मत आइएगा, नहीं तो आपको दिक्कत भी हो सकती है। गाड़ी या तो खुद चलाएं या फिर ड्राइवर से चलवाएं, या फिर अगर आपको गाड़ी चलानी नहीं आती है तो बिल्कुल मत चलाएं। आप टैक्सी या कैब कर लें, क्योंकि आप गाड़ी चलाएंगे तो एक्सीडेंट होने के चांसेस आज बनते हैं। और अनावश्यक भारी भोजन मत खाइएगा। किसी ने सारी चीज़ें रख दी आपके सामने तो ये भी खा लो, वो भी खा लो, वो भी खा लो, ये भी खा लो, उतना ही खाइए जितना पेट हो। पेट से ज़्यादा खाएंगे तो पेट गड़बड़ हो जाएगा। तो अनावश्यक भारी भोजन से बचना होगा। पिछले आ, आ, कोई कोई पुराने मित्र थे जिनसे आपकी अच्छी मुलाकात हो सकती है और वो आपसे मिलने आपके घर भी आएंगे, आपके मित्र लोग या जैसे भी आपके फैमिली मित्र हैं तो वो आपसे मुलाकात करेंगे, आपको उनसे मिलकर बहुत अच्छा लगेगा। कि 25 अक्टूबर का दिन जो है आज आपके घर में प्रसन्नता और उल्लास बना रहेगा और गुप्त रास्तों से धन की प्राप्ति होगी। यदि आप घर, आप घर या प्लॉट लेना चाहते हैं निश्चित रूप से खरीदें और आ, क्या कहते हैं, अपने मित्रों, अपने सगे संबंधियों को इस बारे में बहुत ज़्यादा डिस्क्लोज ना करें, चुपचाप रह के काम करें तो ये और ज़्यादा सफल होगा। 26 अक्टूबर का दिन जो है परिवार और मित्रों के साथ आनंदित रहने का है। किसी सामाजिक या पारिवारिक उत्सव में भाग ले सकते हैं, कोई नया वाहन इत्यादि खरीद सकते हैं, माता पिता से धन प्राप्त कर सकते हैं। आपके संबंध आपकी माता जी से शुभ बने रहेंगे, आपकी जमा पूंजी बढ़ने वाली है और आज का दिन उत्तम नहीं सर्वोत्तम रहेगा। तो आपके लिए 67% शुभ परिणाम लेकर यह सप्ताह आ रहा है और सात नंबर लकी रहेगा। आप जानते हैं कुछ और खास बातें जो आपके जीवन से जुड़ी हैं। वंदे मातरम। तो धनतेरस का दिन आएगा तो धनतेरस वाले दिन क्या करेंगे? परिवार में खुशियां पाने के लिए, आर्थिक स्थिति को मजबूत करने के लिए धनतेरस वाले दिन व्रत रखें और बाद में भगवान कुबेर, माँ लक्ष्मी की पूजा करें और माँ लक्ष्मी को गुलाब का इत्र अर्पित करें और अपना भाग्य देखेंगे धीरे धीरे चमक जाएगा। और इस दिन सोना, चांदी, खील वगैरह भी खरीद सकते हैं, सोना चांदी खीले पीतल के बर्तन भी खरीद सकते हैं। इससे आपके घर में सुख और सौभाग्य आएगा। कांच के बर्तन, एल्युमिनियम के बर्तन, स्टील के बर्तन मत खरीदिएगा। सोना चांदी पीतल कॉपर कुछ भी खरीद सकते हैं। इस दिन ये खरीदना शुभ रहता है। अब दीपावली वाले दिन आप और उपाय क्या करें? अगर आपको करोड़पति बनना है तो आप जल्दी अमीर बनना चाहते हैं तो आप क्या करें, आप दीपावली की शाम को बरगद के पेड़ की जो जटाएँ लटाएँ लटक रही होती है उनमें जाकर गांठ लगा दें और जब लाभ हो जाए आपको, कोई अचानक से बड़ा लाभ हो जाए तो उसके बाद उनको जाकर खोल दें। अगर आप नौकरी करते हैं या व्यापारी हैं तो नौकरी में सैलरी बढ़वाना चाहते हैं या अपना व्यापार आगे बढ़ाना चाहते हैं तो दीपावली की शाम को साबुत उड़द, दही, सिंदूर किसी पीपल के पेड़ के नीचे, जड़ के नीचे रखें, वहां पर तेल का दीपक जलाएं और अपनी मनोकामना कहें। जल्द ही आपकी मनोकामना पूर्ण हो जाएगी, सैलरी बढ़ जाएगी, आमदनी बढ़ जाएगी। समृद्धि पाने के लिए आप चाहते हैं कि आपके घर में खूब धन दौलत बना रहे, लक्ष्मी स्थिर रहे, लक्ष्मी टिके, तो दीपावली की रात को उल्लू की एक तस्वीर लीजिए, उसकी पूजा वगैरह करिए। पूजा करने के बाद उसको अपने लॉकर में रख दीजिए और फिर देखिए आपके घर में माँ लक्ष्मी हमेशा वास करेंगी। गोमती चक्र का भी एक उपाय आप कर सकते हैं। दीपावली के दिन माँ लक्ष्मी की पूजा करते समय या धनतेरस वाले दिन पूजा करते समय या दोनों दिन पूजा करते समय ग्यारह गोमती चक्र लें, जो दिया आप जलाते हैं उस दिए में डाल दें, प्रज्वलित कर दें दिया, और उसके बाद जब धनतेरस और दीपावली की पूजा समाप्त हो जाए तो उसके बाद उसको पी अच्छी तरीके से साफ करके पीले कपड़े में लपेट कर अपनी लॉकर में रख लें, अपनी तिजोरी में रख लें। आप देखेंगे आपकी तिजोरी कभी खाली नहीं रहेगी। और माँ लक्ष्मी को खुश करने के लिए आप क्या करें, चांदी की कोई कटोरी लें या कुछ भी चांदी का बर्तन लें, उसमें कपूर जलाएं और माता जी की आरती करें, पूजा करें और बा, बाद में आप देखेंगे कि आपके घर में सुख और समृद्धि आएगी, हर काम में आप सफल रहेंगे। यानी कि चांदी की कटोरी में कपूर को जलाकर उनकी पूजा करनी है। तो ये तो कुछ उपाय हैं जिनको आप दीपावली धनतेरस वाले दिन कर सकते हैं और इनको करने से आपको बहुत लाभ होगा। अपराजिता के फूल भी माँ लक्ष्मी को चढ़ाने से माँ लक्ष्मी बहुत खुश होती हैं। दीपावली की पूजन में आप लोग छप्पन भोग मंगाते हैं, ये मिठाई मंगाई, वो मिठाई मंगाई। आपको मैं बता देता हूँ, आप घर में केसर वाली खीर बनाइए, दूध की खीर बनाइए, साथ में उसमें मखाने डालिए और माँ को अर्पित करिए। वही शुद्ध चीज माँ को अर्पित करिए। बाजार की मिठाई में क्या मिला है क्या नहीं मिला नहीं पता आपको, लेकिन ये शुद्ध जो दूध से बनी हुई चीज़ आप घर पे बनाएंगे उसमें प्योरिटी रहेगी और उसमें आपकी मेहनत भी लगेगी, आपका प्यार भी होगा, ईश्वर के प्रति सम्मान भी होगा। तो केसर वाली खीर बनाइए, उसमें मखाने डालिए, माता जी को भोग लगाइए। धनतेरस वाले दिन भी बनाइए, दीपावली वाले दिन भी बनाइए, खुद भी खाइए और प्रसाद के रूप में और लोगों को भी खिलाइए, आपका कल्याण होता चला जाएगा। इसके साथ साथ दीपावली में जब हम फल रखते हैं माँ लक्ष्मी के सामने, माँ लक्ष्मी के सामने आप जैसे जो सीजनल फ्रूट्स आते हैं, आजकल में केला तो देखिए मिल जाएगा आपको, सिंघाड़े आपको मिल जाएंगे, ये भी बहुत अच्छा फल है।
और इसके साथ में सेब मिल जाएगा आपको, और इसके साथ में अनार जरूर रखिएगा। अनार, अनार जो लाल वाला होता है, अनार जरूर रखिएगा। चार हो गए, पांचवा फल और भी कोई एक फल होगा उसको भी रख लीजिएगा, लेकिन अनार और केला जरूर होना चाहिए, इससे भी आप ईश्वर बहुत खुश होते हैं। तो दीपावली धनतेरस की पूजा में ये कुछ उपाय बता दिए अमीर बनने के, सैलरी बढ़ाने के और आगे बढ़ने के, और तिजोरी खाली कभी ना रहे उसके भी उपाय बता दिए, परिवार में सुख शांति रहे उसके भी उपाय बता दिए। इन उपायों को करके आप तरक्की पा सकते हैं। और अगर आप चाहते हैं कि आपका 2023 अच्छा बीते तो उसके लिए अपनी जन्म कुंडली बनवाएं और जानें कि जन्म 2023 कैसा बीतेगा। दिए गए नंबरों पर संपर्क करके और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Facebook और Instagram पर भी हमें फॉलो करें। आपकी दीपावली मंगलमय हो। आप सबको बहुत बहुत शुभकामनाएं। ये जो गणेश लक्ष्मी रुद्राक्ष आप देख रहे हैं, ये गणेश लक्ष्मी रुद्राक्ष कोई सामान्य रुद्राक्ष नहीं है, ये ओरिजिनल नेपाली रुद्राक्ष हैं। ये गणेश जी हैं, इसमें भगवान विष्णु का आशीर्वाद है। दूसरा, ये सप्तमुखी महालक्ष्मी रुद्राक्ष है, इसमें सात देवियों का आशीर्वाद है, एक नहीं सात देवियों का। तो सात देवियां जब आप पर प्रसन्न होंगी, और धन के देवता कौन है? धन के देवता हैं, धन के देवता हैं कुबेर कह लें आप, धन के देवता कुबेर को ज्यादातर मानते हैं, या धन की देवी माँ लक्ष्मी है, या आप कहें कि धन को देने वाले ग्रह कौन से हैं, वो है जुपिटर, यानी कि देवगुरु बृहस्पति। तो माँ लक्ष्मी का भी आशीर्वाद है, जुपिटर का भी आशीर्वाद है, कुबेर देवता का भी आशीर्वाद है। तो ये आपके लिए बहुत बढ़िया चीज रहेगी। जब आप इसकी पूजा करेंगे तो आपके घर में सुख समृद्धि आएगी। इसके साथ साथ इसमें स्फटिक का श्रीयंत्र है। जिस घर में स्फटिक का श्रीयंत्र होता है वहां पे माँ लक्ष्मी दौड़ी चली जाती है। भगवान विष्णु का वास होता है। जहां, जहां पर, जैसे आप कहते हैं ना, जहां पर खुशबू होगी, जहां पर खुशहाली होगी, जहां पर भगवान विष्णु का वास होगा, वहां पर माँ लक्ष्मी अपने आप चली आएंगी। वो देखेंगी कहाँ पर स्फटिक का श्रीयंत्र है, कहाँ पर गणेश लक्ष्मी रुद्राक्ष है जिसकी मेरा भक्त पूजा कर रहा है, मुझे उसी घर में बसना है क्योंकि वो उन्हें प्रिय है। और ये शुद्ध चांदी में मढ़े हुए हैं। मैं आपसे सिर्फ इतना कहूंगा, अगर इस दीपावली में आप इनकी पूजा करते हैं, इनको अपने घर की तिजोरी में रखते हैं, आपकी तिजोरी कभी खाली नहीं हो सकती, कभी खाली नहीं होगी। और कैसे पूजा करनी है, इनको क्या करना है, सब जानकारी मैं आपको दूंगा। इस दीपावली इन गणेश लक्ष्मी रुद्राक्ष और स्फटिक के श्रीयंत्र और इसके साथ में मिलने वाले उपहारों को मंगाइए और अपनी दीपावली को शानदार बनाइए। एल फिफ्टी वन कोड है, तीन हजार छह सौ रुपए इसकी कीमत है। अभी ऑर्डर करें और अपनी दीपावली को खुशनुमा बनाएं। नमस्कार।